नमस्कार हमारे चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत है प्रेश्टर कूकर में हमने उबाला हुआ है मटर और आलू आप लोग देख लीजिए एकदम बढ़िये से पक गया है आज की रेश्पी बनाएंगे छोला तो देखिए मटर अच्छे तरीके से गल गया है और इसमें प्याज का छिलका हमने उताल लिया है इसे कूटना है थोड़ा से हमने लिया हुआ है अद्रक और मिल्ची इसे भी साथ में कूटेंगे हरा हमने लासुन लिया हुआ है आप चाहें तो इसमें सूखा भी डाल सकते हैं हमारे पास नहीं है तो मैं यहीं यूज कर रही जीरा है उख लाल मिर्च है इसे भूनेंगे जल जीरा पावडर हमने लिया हुआ है छोला मसाला लिया है इमली लिया है इसे भीको देंगे कड़ाई में डालेंगे जीरा और मिर्ची चलाते हुए एकदम क्रिस्पी भूर लेंगे जीरा का खुस्दू बहुत अच्छे से आ रहा है आप लोग देख सकते हैं एकदम क्रिस्पी हो गये हैं अभी से निकाल लेना है कोट लेना है सर्सो का तेल हमने कड़ाई में डाल दिया है गरम हो चुका है कूटा हुआ लासून अदरक मिर्सी प्याज को डालेंगे अच्छे तरीके से चलाते हुए भून लेना है तड़के को बहुत ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं करना है हल्का फलर चेंज होने तक भूनेंगे बीच बीच में चलाते रहना है ते देखिए चलर लगभ़क बेंड हो गया है अब डालेंगे कटा हुआ टमाटर थोड़ा से डालेंगे तेख पी नमक चलाते हुए साथ में धुन लेंगे टमाटर गल जाए इसके लिए धक्के पका लेना है एक दो मिनट के लिए पलेट हटाते चेक का ले रहे हुँआ अब इसे चला देंगे टमाटर बहुत अच्छे से गल गया है आप लोग देख सकते हैं शारी सामागरी बहुत बढ़ने से पक गई है अब डालेंगे हल्दी पावडर और छोला मसाला, थोड़ा सा जलदीर पावडर, सारी सामागरी ते चला देंगे अब डालेंगे छोला उबाले हुए मटर को हमने डाल दिये है अब डालेंगे आलो अब डालेंगे काला नमक भूना हुआ जीरा और मिर्ची थोड़ा से डालेंगे सारी सामागरी को आपस में चला के मिक्स करतेंगे अब डालेंगे पानी पानी डाल के एक बार चला देना है छोला पकना इस्टार्ट हो गया है इमली वाला पानी हमने मिक्स कर दिया है इमली को अच्छे तरीके से इसका रेशा निकाल दिया है इसे भी डाल देना है छोला की रेश्पी आप लोग इसी तरीके से बना सकते हैं अब डालेंगे बारिक कटा हुआ हरा धनिय का पत्ती आप जितना सूखा या गीला बनाना सकते हैं तो बना सकते हैं देखिए अब ज़्यादा हम नई सुखाएंगे इसे लवख तैयार हो गया है 10-20 मिनट हो चुका है गर्मे गरम स्वादीष्ट टेश्टी छोला बन के तयार है आप लोग देख सकते हैं आप इसे चावल रोटी के साथ में इंज्वाई कर सकते हैं या फिर आप कटोरी में लेके चिम्मत से खा सकते हैं प्याज मूली धनिया नमकीन से गानिस करके उपर से बहुत ही अच्छा लएगा चलिए यहीं पर वीडियो को करती हूं समाथ नमस्कार